अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं NW Food Secret और मैं हूँ आपकी होस्ट Naveeda Waheed. नाज़रीन, आज हम बना रहे हैं आलू की टिक्कियाँ, यानी आलू के कटलेट्स भी इनको कहते हैं। नाज़रीन, बहुत आसान और झटपट बनने वाला तरीका जो है वो मैं आपको बताऊंगी। आमतौर पे जो हम लाहौरियों के घरों में बनते हैं ये वो तरीका है, बहुत मज़े के होंगे, बहुत ज़बरदस्त होंगे। आप वीडियो को एंड तक देखें और पूरा प्रोसीजर अच्छे से देखें और आप 5 मिनट में खुद ज़्यादा मज़े के बना सकती हैं। 1 kg आलू है मेरे पास, इनको मैंने बॉयल करके मैश कर लिया, ठीक है। यहाँ पे एक दरमियानी साइज़ का प्याज है जिसे मैंने चॉप कर लिया है, ये इसमें डाल देंगे। और ये स्प्रिंग अनियन है, ठीक है, ये इसमें बहुत मज़ा देते हैं नाज़रीन, ये मैंने इसमें डाल दिया। जैसा कि आपको पता है सर्दियों का मौसम है, इस तरह की चीज़ें जो है ना बहुत अच्छी लगती हैं। ये मेरे पास तकरीबन पौने कप के करीब ये धनिया है, ठीक है, जिनको मैंने काट के अच्छी तरह धो के रखा हुआ है। और ये जो है ना स्पाइसेस है मेरे पास, 1 चम्मच नमक है, ठीक है, 1 टीस्पून मेरे पास रेड चिली पाउडर है, 1 टीस्पून garam masala है, 1 टेबल स्पून सूखा धनिया है, ठीक है, हाफ टी स्पून हल्दी है और हाफ टी स्पून चिली फ्लेक्स है। ये सब मैं इसमें शामिल कर दूंगी, ठीक है। अब हम हाथों से इसे जो है ना मिक्स कर लेंगे, ठीक है। जी नाज़रीन, ये जो है टिक्कियों का बैटर हमारा ये तैयार हो चुका है, इसको मैं साइड पे कर दूंगी। और अगला जो काम है वो हमारा ये है, ये है बेसन। तकरीबन ये आधे कप से ज़्यादा होगा, थोड़ा सा अंदाजे से मैंने ले लिया है, ठीक है। इसमें मैं थोड़ी सी हल्दी डालूंगी ताकि टिक्कियों में हमारा अच्छा सा कलर आए, ठीक है। और इसके अंदर ये जो लहसुन अदरक का पेस्ट है ना, ये मैंने थोड़ा सा 3-4 जवे लहसुन के और 1 इंच का टुकड़ा जो है ना वो मैंने अदरक का ले लिया है, ठीक है। ये मैं इसके अंदर डालूंगी इसलिए कि इसको हम टिक्कियों पे लगा कर फ्राई करने वाले हैं, तो ये हमारा फ्राई हो जाए। अगर हम बैटर के अंदर डालेंगे तो ये ना हो कि वो कच्चे की हमें स्मेल आए। अगर आप बैटर के अंदर डालना चाहती हैं तो वो भी आप कर सकती हैं, कोई मसला नहीं है। इसको हल्का सा घी में फ्राई करके डाल लें, तो इसके अंदर जब हम डालेंगे तो ये फ्राई तो हो ही जाएगी, ठीक है।
जी नाज़रीन, इस बैटर में मैं ये हाफ टी स्पून के बराबर जो है ना अजवाइन डालूँगी। आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से जितना आपका बेसन हो, टिक्कियाँ हो, उसके हिसाब से आप डाल लीजिएगा। थोड़ा सा पानी इसमें और जाएगा। इसको हम रनिंग सा बनाएंगे। अभी ये गाढ़ा है, ठीक है नाज़रीन। ये इतनी मज़े की बनती है ना, ये जो बेसन वाली है ना, आप खाएंगे तो आप कहेंगे वाकई कमाल बनी। इसमें थोड़ा सा 2 कतरे पानी और डालो, बस इतना ख्याल रहे बेसन जो है ना आपका गाढ़ा नहीं होना चाहिए जी। अच्छा सा जो है ना बेसन, ये देखिए इस सूरत में होना चाहिए। ये घुल चुका है। इसको अब मैं 5 मिनट के लिए रखूँगी और अपनी टिक्कियाँ जो है ना उनको शेप दे लेंगे हम, ठीक है जी। नाज़रीन, टिक्कियों को हम सारी टिक्कियों को पहले शेप दे लेते हैं ताकि फ्राई करते हुए कोई मसला ना हो। ये देखिए, पहले इनको गोल करें जल्दी से अगर आप बनानी है, ठीक है जी। मेरी प्यारी बहनों, कोई भी चीज़ आप बना रही हैं ना, जब भी आप ये कबाब कटलस वगैरह बनाएं, इनको पहले दबा लिया करें ताकि वो फिर खुलने के चांस जो है ना कम होते। कोई भी चीज़, चाहे आप शामी कबाब बना रही हैं, ये देखें पहले इसका मैंने बाउल बनाया, फिर इसको ज़रा ज़ोर से प्रेस कर लिया, ठीक है, बहुत जल्दी बन जाती हैं। अच्छा मेरी प्यारी बहनों, अगर आप मेरा ये चैनल देख रही हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बहन की हौसला अफजाई करें। अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश रखे और वीडियो को एंड तक देखा करें, ठीक है। अगर आपको पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दिया करें, शेयर किया करें अपनी दोस्तों के साथ, अपनी बहनों के साथ जी। तो प्यारी बहनों, ये सारी टिक्कियाँ जो है इनको मैंने शेप दे दी है। अब हम इनको फ्राई करते हैं, ठीक है। अच्छा मेरी प्यारी बहनों, इसमें बहुत सारी वैरायटी है आलू की टिक्कियों में, इंशाल्लाह वक्फे वक्फे से मैं आपको बताती रहूँगी। घर पे बनाएं आप, मेरे तरीके से एक दफ़ा बनाएं। लहसुन अदरक जो मैंने ऊपर वाले बैटर में जो जिसमें हम इसको कोट करेंगे मैंने डाला, वो आपको इतना ज़बरदस्त जायका देगा, आप खुश हो जाएंगी खा के टिक्कियाँ। और अजवाइन भी ज़रूर डालिए, थोड़ी सी डाल लें बेसन के ऊपर, क्योंकि आपको पता है हाजमा होती है, मज़े की भी लगती है। जब ये फ्राई हो जाती है तो काफ़ी वो क्रंच आता है, उसमें करारापन आता है, ठीक है। तो अब हम इनको फ्राई करना स्टार्ट करते हैं जी। ये देखें नाज़रीन, इसको हम अच्छी तरह झाड़ के फिर इसमें डालेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा, इनको हमने हल्की आग पे पकाना है, ऐसे करके इसको झाड़ लें, ठीक है। अच्छा, बेसन अगर आपका ज़्यादा ठीक होगा तो फिर आपकी टिक्कियों का वो मज़ा नहीं आएगा। ये हमने जस्ट हल्का सा, ये देखें, इसको झाड़ना है, ये ऊपर से उतर रहा है लेकिन कोटिंग हो चुकी है। बड़ी ज़बरदस्त सी खुशबू आ रही है नाज़रीन, पूरे घर में फैली हुई है, मुझे यकीन है गली में भी फैल गई हो। इतनी ज़बरदस्त खुशबू आ रही है। टिक्कियाँ हमारी इतनी प्यारी फ्राई हो रही हैं, इनकी शक्ल देख लें, ये इतनी क्रिस्पी हैं ऊपर से। ये देखें, मैं इनको तोड़ नहीं सकती, लेकिन मैं तोड़ूंगी तो फिर इनके अंदर ऑयल चला जाएगा, ठीक है। बहुत ज़बरदस्त, ऊपर से क्रिस्पी हैं और अंदर से नरम। मसाले भी हमने बहुत बैलेंस करके डाले हैं, बहुत तेज़ मसाले नहीं डाले। आपको आलू का जायका भी मिलेगा और इसके अंदर जो ग्रीन अनियन हमने डाले हैं वो, धनिया, बहुत ज़बरदस्त, टू गुड। जी नाज़रीन, ये जो है ना टर्न हमारी तैयार हो चुकी है और इसमें और मैंने डालना शुरू कर दी है। ये देखिए, ये देखिए मेरी प्यारी बहनों, इतनी मज़े की बनी है कि आपकी सोच है। जी नाज़रीन, हमारी मज़ेदार टिक्कियाँ जो है ना तैयार हो चुकी हैं। अभी मैं आपको दिखाती हूँ, इसकी आवाज़ भी आपको आएगी। ये देखिए, अंदर से इतनी नरम है, इतनी ये मज़े की बन चुकी है, बहुत गर्म है, ये खाई नहीं जाएगी। ये देखिए, ये जो ऊपर वाला हिस्सा है ना, ये क्रिस्पी है। नाज़रीन, बाज़ार से ऐसी चीज़ें नहीं मिलती, बच्चों को घर बना के दें। प्यारी बहनों, मैं यहाँ खड़ी हूँ आपको एक सिंपल वे में चीज़ें बताने के लिए, सिंपल तरीके से। घर वाले मसाले जो घर पड़े थे वही डाले हैं, सिर्फ आलू, धनिया और प्याज। प्याज भी घर पे ही होते, ग्रीन प्याज मंगाएं और इनको बनाएं। बहुत ज़बरदस्त मसालों का बैलेंस रखें, तेज़ मसाले इसमें नहीं करने। मेरी प्यारी बहनों, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बहन का साथ दें, बहन को दुआओं में याद रखें। अल्लाह ताला आपको दुनिया जहान की ढेरों खुशियां दे, आपको हर मोड़ पे कामयाब करे। अल्लाह ताला आपकी औलाद को कामयाबियों से नवाजे। मेरी प्यारी बहनों, खुश रहा करें, मुस्कुराती रहें, आपकी खूबसूरती में इजाफ़ा होगा। और दुआओं में याद रखें। प्यारी बहनों, इस डिश को मुकम्मल करते हुए इस रेसिपी के साथ ही मैं आपसे इजाज़त चाहती हूँ। चैनल को लाइक शेयर कर लिया करें। अगर आपको रेसिपी पसंद आए, ठीक है, बहन के समझाने का तरीका पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। अल्लाह आपको खुश रखे। Naveeda Waheed को इजाज़त दें, नई रेसिपी के साथ जल्द मिलेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।